कि जो पैसा बखड़ा है वो मेरा फर्म का पैसा है हम लोग सराब का पैसाए में तकरीबन हम सोच्था के सो साल से भी उपर हो चुका है और उसकी सारी दनकरी मैं आपको दे जरा हूँ कि मैं तकरीबन 30-30 साल से सक्रियर रानेती में हूँ हुचर रानेती में तो उसका 77 भी सो हूँ लेकिन मैं सक्रियर रानेती में मैं 30-30 साल से हूँ अरी अप मेरा पहला ऐसा वर्दात हुआ मेरे साथ में इसे मेरे दिल में काफी चोट पहुंची है चुकि मैं हमेशा चाहता था कि मेरे पर कोई विवाद नहीं हो लेकिन आज विवाद खाड़ा हो गया तो मुझे मजबूरन अपना और अपने परिवार के बारे में मैं मैं जनकारी देना चाहता हूं मेरे बड़े भाई शुपतात्शाहू दो भार राँची के संसत्य रहें और उसके बाद हम लोगों ने काफी कुछ बिकात के काम किया है, लोहर दका हो राची हो, और अन जगह में भी हम लोगों नहीं है, उनद जगह हमलोगों ने काफी हम लोगों कुछ किया है, और हमारे पिता जी सुर्गे राय साहब बलते साहू वो कि काफी गरिबों का मदद करते थें समाद सेवा करते थें कैसी हैं और हम लोगों ने कॉलेजी सुकुल काफी सारा खुला हम लोगोंने लेकिन आद इस तरह से जो हो रहा है तो मुझे काफी दुख पहुंची है और मैं अद्विय का एसकता हूं कि जिव पैसा बैकलाया है वो मेरा हुरन का पैसा है हम्हेरा अओ तक्रीबन हम सुच्टा है कि सौ साल से भी उपर हो चुका है और उसकी सारी जनकारी मैं आपको दे जा रहा हूं कि इन सौ साले में हम लोगों को ने चरखा को काफी कुछ किया काफी रेवनों दिया और आज इस तरह सो हो आप तो मुझे काफी चोट पहुंची है और मैं चाहता हूं कि मैं अपने तरह से इसे खुळाता कर दूँ हम लोगों को जनकारी मिलें और मैं दिल्ली में ही था आप मैं स्थिती अची आगी दिस भिल मों के समने आने मुझे सरम महसूद वह थी और मैं कि छोड़कर क्या मं अपने बिजनस में भी नहीं ज़्यादे ध्यान देता था बिजनस मेंने परिवार आप करते थे कि अफिक पर में पूछ तरह था बिजनेश के बारे में बापकी हमको अधिक तर्समें में राइनिति में ही अपना समय लिए है तो मैं कुछ चीज जो आपनी कंपनी के बारे में इपने व्हुग हन का बारे में मैं पड़कर बता दे रहा हूँ जी होगा ये कि हमारा जो परिवार है एक तहायुक परिवार है हमारा इसमें कुल हम लोग छे भाई थे से भाई हैं और उनके बच्से लोग भी से जुड़े विह हैं को आर हमारा सौ साल से भी उपर का जो कम्पनी है या फिर पुराना ये बिजनेस है और हम यह जो कैस का जो पकड़ा गया है यह हमारे बैपार सराप से समधित भर्मों का पैसा पकड़ा गया है हमारा परिवार पिछले सौ साल से अधिक से चलता आरहा है थता हमारा जो भी कारोबार होई बिल्कुर परदेशी है आपकी जनकार के लिए बता दूब कि जो कैस पकड़ा गया है और सराप भीकरी के पैसा है क्योंकि सराप बैपार में सारा सेल कैस से होता है यह पैसा चेल कलेक्शन था या पैसा को कांग्रेस पार्टी तथा अन राजनेतिक दनों से कोई इस पैसे का कोई सम्मन नहीं है जो की चर्चा में आया है तो इसके बारे में बताद रहूं यह पून रूप से हमारे कंपनी का पैसा था ओर केस्ट का इसे ही हमारा वेपार चलता डेली आप लोग भी जानते हों का सहराब जहां जहां भी बिसने से होता हो वह कैस का ही एक है हमारा और मैं हमारे में बता दीत हो कि बल्दे शायू स्युपर शाहू ईंड जंप के नाम से हमारे है और दूसरा है रिते साहू यह टीनों अप हमारे रिष्षिदार का है इसके अलावे हैं हमारे और भी सारे रिस्षदार लोग हैं उनके नाम से भी है यह फर्म जलता है जहां तक BPDL की बात जैसा है कि अकबार मीडिया के माधम से दिखाया जा रहा है वो कैस जो बरामत नहीं हुआ है वहाँ पर जो कैस को लोग बोलते हैं कि काफी मात्रा में कैस वहाँ वरावद हुआ है तो वह हमारा डिकलरी वहाँ पर है वह सरा बनता भी है और वहाँ पर किसी तरह के भी कोई भी कैस नहीं पकड़ा गया अगल जोगी पैसा मेडिया के मादम मेरा दिखाय जा रहा है वो सारा पैसा तो मैं आपको जनकारी दे रहा हूं जो अभी चीज आप मैं पढ़कर बता है वो बिल्कुल सत्थ है इसमें किसी तरह के भी कोई छीपाने वाली बात नहीं है आप इसको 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 मैं कुल रूप से मैं कन्फिडेंस के साथ कर रहा हूं कि इनकंटेक्स ने छापा मारा है तो इसकी सारे हिसाब किताब मैं हम लोगों को दूँगा है क्योंकि अभी बहुत सारा चीज ऐसा हमको पता चला है कि घरवाले से मैंने चर्चा किया तो पता चला कि अब पैसा हम लोग के जैसे महुआ खरिकता है उसी से सराब बनता है उसका कि परिवारोबाले सफाई यह पिर अपना जोभी चीज दिखाना वह इंकंटेक्स के सामने ही देंगे तो आप कुछ दिन और इंतिजार कीचे मैं और भी चीज पर आपके सामने आकर बताऊंगा जो कि मैं किसी तरह के कहुई भी चीज में है जैनिकांटेक्स हो यार भी कोई है मैं सबको हम लोग उनको मदद करेंगे और सारा चीज के जनकारी में जनता के सामने रखोंगे जाके हैं